नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम कटहल के गुलगुले बना के तैयार करेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो देखिए, हमने कटहल के बीज निकाल के अलग कर लिए हैं और ये जो गुदा है इसे हमने इस तरह बीज से अलग कर लिया है और इसे हम मिक्सी जार में डालकर इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। और जो बीज हमने अलग किया है उसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनके तैयार होती है। उसकी भी हमने रेसिपी दे रखी है, आप ज़रूर देखें। तो देखिए, हमने इसका पेस्ट बना लिया है। अब हम इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी आटा, गेहूं का आटा लिया है। आधी कटोरी सूजी डालेंगे यानी कि रवा, और एक कटोरी शक्कर डाल देंगे। दो चम्मच नारियल का बुरादा डालेंगे, दो चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे, एक पिंच हमने इसमें नमक डाल दिया है, आधा चम्मच इलायची पाउडर और वन फोर चम्मच हमने बेकिंग सोडा डाला है। इन सबको हमें अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और उसके बाद ज़रूरत लगेगी उतना हम इसमें दूध डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। आप चाहे तो दूध की जगह पानी भी डाल सकते हैं। और जो हमने कटहल का पेस्ट तैयार किया था वो डेढ़ कटोरी के माप इतना है, तो हमने एक ही कटोरी से माप लिया है। तो देखिए, हमने एक कप इसमें दूध डाला है, उसमें से थोड़ा सा दो चम्मच दूध बच गया है। मिक्सचर को आधे घंटे के लिए हम ढक के रख देंगे। आधे घंटे के बाद देखिए, ये पहले से थोड़ा सा और ड्राई हो गया है। तो इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच घी और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। हमें इसे ज़्यादा गीला नहीं करना है। तेल हम पहले चेक कर लेते हैं। तेल अच्छी तरह गर्म हो चुका है, तो हम इसके छोटे-छोटे इस तरह भजिए की तरह डाल देते हैं। अब हम इसे उलट पलट कर गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे गोल्डन ब्राउन करके निकाल लेंगे। इसी तरह हम बाकी सभी गुलगुले फ्राई करके निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी गुलगुले बनके तैयार होते हैं। आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो देखिए, इसी तरह हमने सभी गुलगुले फ्राई करके निकाल लिए हैं। बहुत ही टेस्टी गुलगुले बनके तैयार हुए हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।